omshanti. 9 जुलाई की ईश्वर धन्यवाद का स्वागत है। परमात्मा पिता कहते हैं कि ईश्वरीय रस का अनुभव कर एक रस स्थिति में स्थित रहने वाली श्रेष्ठ आत्मा भव। ईश्वरीय रस या दुनियावी रस, दोनों में अंतर है। हमारे अंदर वही अभी मुठभेड़ बोले या हमारे अंदर वो खींचातानी चल रही है अच्छाई और बुराई के साथ में, और हम ये भी कह सकते हैं कि हमारे अंदर एक तरीके से युद्ध चल रहा है कि हम ईश्वरीय रस लें या दुनियावी रस लें। जो बच्चे ईश्वरीय रस का अनुभव कर लेते हैं, ज्ञान मिला, सात दिन का कोर्स किया, लेकिन फिर भी अगर ज्ञान समझा लेकिन परमात्मा का रस नहीं लिया, परमात्मा से योग लगाना नहीं सीखा ठीक से, मैं उनकी याद करना नहीं सीखा, तो फिर वो ईश्वरीय रस नहीं मिला, तब हम दुनियावी रस की तरफ खिंच जाते हैं। तो परमात्मा इसलिए कहते हैं कि अगर आपको इसी परिवार में, ब्राह्मण परिवार में कोई सौभाग्यशाली देखना हो तो यहीं मिल जाएगा, और दुर्भाग्यशाली भी देखना हो तो यहीं मिल जाएगा। अर्थ यही है कि जिसने रस महसूस कर लिया उसका खिंचाव परमात्मा के साथ होगा, उसका पूरा जीवन परमात्मा के लिए होगा। दुनिया वाले उसको देखेंगे तो लगेगा उनको कि हाँ ये लौकिकता में है, धन के पीछे पड़ा हुआ है या कुछ कर रहा है, लौकिक कार्यों में आगे बढ़ रहा है, लेकिन उसका मेन एम जो कि लोगों को दिखेगा नहीं, वो होगा ईश्वरीय रस लेने का, परमात्मा से दुआएं लेने का, परमात्मा से आशीर्वाद लेने का और परमात्मा की नज़र में आने का। तो जो बच्चे ईश्वरीय रस का अनुभव कर लेते हैं उनको दुनिया के सब रस फीके लगते हैं। वो रहेंगे, दुनियावी रसों में रहेंगे, लेकिन उनको लेने की इच्छा नहीं रखेंगे। जब है ही एक रस मीठा तो एक ही तरफ अटेंशन जाएगा ना। सहज ही एक तरफ मन लग जाता है, मेहनत नहीं लगती है। किसी से प्यार हो, मोहब्बत हो, या किसी से एक बारी आपने प्रेम या सुख या शांति अनुभव करा हो तो आप उसकी तरफ लग जाते हो, वही व्यक्ति आपको बार बार याद आता है। लेकिन वो हम जानते हैं वो क्षणभंगुर के लिए है, कुछ समय के लिए होता है वो। लेकिन परमात्मा से अगर रस महसूस हो जाए तो वो सदाकाल के लिए है। सहज ही एक तरफ लग जाता है, मेहनत नहीं लगती है। फिर बाप का स्नेह है, बाप की मदद, बाप का स्नेह, बाप की मदद, बाप का साथ, बाप द्वारा सर्व प्राप्तियां सहज एक रस स्थिति बना देती हैं। तो परमात्मा का स्नेह मिलता है, परमात्मा की मदद मिलती है, रास्ते खुल जाते हैं, तरीके खुल जाते हैं, असंभव भी संभव हो जाता है। बाप का साथ मिलता है, परमात्मा हमें साथी बनकर के साथ देता है।
बाप द्वारा सर्व प्राप्तियाँ सहज एकरस स्थिति बना देती हैं। ऐसी एकरस स्थिति में स्थित रहने वाले वाली आत्माएँ ही श्रेष्ठ हैं। तो बाप का साथ, बाप का स्नेह, बाप की मदद, बाप द्वारा सर्व प्राप्तियाँ सहज एक रस स्थिति बना देती हैं। तो परमात्मा के साथ में हमारा अगर लगन है तो हमें ऑटोमेटिकली ये सारी चीज़ें मिल जाती हैं। परमात्मा का साथ मिल जाता है, परमात्मा का स्नेह मिल जाता है, परमात्मा की मदद मिल जाती है, परमात्मा से सारी प्राप्तियाँ होती हैं, जैसे सुख, शांति, प्रेम, आनंद, खुशी। तो ये महसूस करना है, ये बोलना आसान है बहुत, लेकिन महसूस करना बहुत ज़रूरी है। आपने सुना भी होगा, लेकिन दिल जिसका साफ है, मन जिसका क्लियर है, क्लीन क्लियर, जो अपने साथ सच्चा है, वो परमात्मा के साथ में सच्चा हो जाएगा। omshanti.